तांडापेठ nagpur निवासी आशीष अनिल भमोड़े का उक्त लॉन में विवाह था। वह पहले से शादीशुदा है। आशीष के विवाह की जानकारी मिलने पर उसकी पत्नी अपने भाई रोहित के साथ मौके पर पहुंची। वह मोबाइल फोन से अपने पति आशीष के विवाह का वीडियो बना रही थी। यह देखकर आशीष अनिल अखंड भमोड़े, विजय अनिल भमोड़े, सुनील लखनदास भमोड़े, रोशन सुनील भमोड़े सभी तांडापेठ निवासी उससे विवाद करने लगे। उन्होंने रोहित की जमकर पिटाई कर दी।
आशीष अपनी पहली पत्नी से मारपीट करते हुए उसे लॉन के बाहर ले गया। पीड़ित भी प्रतिकार करते हुए आशीष से भिड़ गई। उसकी शिकायत पर खापरखेड़ा पुलिस ने आशीष भमोड़े, अनिल भमोड़े, विजय भमोड़े, सुनील भमोड़े, रोशन भमोड़े के खिलाफ मामला दर्ज किया है। मौके पर पहुंचने तक आरोपी फरार हो चुके थे। आशीष का पीड़ित महिला के साथ मई 2018 में विवाह हुआ था। मनमुटाव के कारण पीड़िता अपने मायके में रह रही थी। तलाक के बिना ही आशीष दूसरा विवाह कर रहा था। आशीष का nagpur स्थित गोलीबार चौक nagpur में अश्विनी मेटल्स नाम से शॉप है। INBCN NEWS के लिए अरुण महाजन की रिपोर्ट।